नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल डैली NCR में दोस्तों मैं हूं रंजीत और आज मैं आपको ले के चलूँगा नई सड़क जो चांधनी चौक में है और ये साड़ी लहंगे इन सब चीजों के लिए बहुत ही फैमस है तो आज इसपेसली हम आपको लहंगा दिखाएंगे इस वीडियो में जो 300 रुपीज से ले करके 15,000, 16,000, 20,000 रुपीज तक के लहंगे आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे और एक से एक लहंगे हैं दोस्तों 300 500 600 इस तरह के रेंज में हैं कम रेंज में लहंगे हैं अगर आप business purpose के लिए चाहिए आपको तो भी आप यहां से purchase कर सकते हैं या अपने घर के लिए चाहिए प्रेसनल यूज के लिए चाहिए तो भी आप बहुत ही कम कीमत में यहां से लहंगे खरीच सकते हैं और यह चांदनी चोंक एरिया में पढ़ता है नियरेस्ट इस्टेशन जो ह काफी लंबी हो रही थी तो मैंने दो पार्ट में दिखाया है बहुत सारे लहंगे हैं एक से एक लहंगे इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरे वीडियो देखने की जरुरत नहीं पड़ेगी इतने सारे लहंगे हैं इन दो वीडियो में हमने cover किया है और minimum से minimum ज जो है बच्चों के कपड़ों के वीडियो अपलोड करूंगा बहुत सारे डिमांड आ रहे थे काफी टाइम से और अब टाइम आ गया है तो मैं कल बच्चों के कपड़े अपलोड करूंगा तो बिल्कुल आप देखना ना भूलिएगा और आगे बढ़ने से पहले दोस्त सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूं हर दिन एक वीडियो में अपलोड करता हूं हॉलसेल मार्केट से जुड़ी बिजनस से रिलेटेट जो भी है वीडियो तो वह आपको मोबाइल पे नौटिफिकिशन आती रहेंगे आप बेल का इसमें एक एक पीस हैं जैसे दिखाया है इसके कलर सारे मिल जाएंगे आपको यह दिखें ट्वेंटी टू फिप्टी रुपीस का है बहुत ही बड़ियां वर्क किया हुआ है अगर अच्छे से यह बड़े सोरूम में आप यह लेते हैं तो आठ जार दस जार रुपिये अ और नेट के उपर जो है इसमें भी वर्क किया हुआ है यह सारे मसीन से होते हैं जो हैंडमेट होते हैं जो हाथ का वर्क होता है वो अब यसलिए महगा होता है काफी महगे लहंगे भी हैं जो मैं इसके बाद वाले वीडियो में आपको दिखाऊंगा और यह सिक्स पिप्ट मैंने मैं हमेशा बोलता हूँ आपको आप मार्केट विजिट कीजिए ताकि आपको और भी ज्यादा रेंज देखने को मिलेंगे क्योंकि मैं हूँ या कोई और भी अगर आपको वीडियो में दिखा रहा है तो 5-6 दुकाने 8 दुकाने ज्यादा ज्यादा कभर कर पाता है दस मिनट के वीडियो में अगर आप यहां पे विजिट करेंगे तो आपको पचासों दुकान है पचासों सौप है जहां पे आप अपने मन पसंद के लहंगे खरीच सकते हैं यहां से और जब आप देखेंगे खुद तो और अच्छा आपको फिल होगा और आपको अच्छ के लिए सेलिंग परपस के लिए तो भी यहां पे आप आके काफी पैसे बचा सकते हैं यहां पे एक से एक लहंगे यह देखें 300 उपीस का है यह लहंगा और minimum 300 उपीस का है था इस सौप में तो और भी होएंगे हो सकता है 200 का भी मिल जाए क्योंकि बहुत सार यह भी सौप ह जहां पे मैंने कभर नहीं किया जिसको मैंने और मैं वहां पे नहीं गया हूँ तो हो सकता है इससे कम में भी आपको मिल जाएंगे क्योंकि almost 200 दुकाने होंगी यहां पे दोनों साइड में है और यह market संडे को बंद रहती है तो संडे को आप ना आएं संडे के अलाबा आप कभी भी आईए यहां पे और अगर आप हॉलसेल में खरीद रहे हैं तो यह transportation की सुभिदा है यह आपको courier के थुरू या transport के थुरू आपके shop तक भिजवा देंगे बट उसके लिए आप आके first time जब भी हो आप आईए यहां पे पैसे देखे और अपने सामने pack करवा लीज है वो आपको 10 contact दे देगा जो होलसेलर होता है वो बड़े सारी लोगों से contact होते हैं क्योंकि उनका कामी यही होता है तो आपको contact मिल जाएंगे जो भी है कोरियर वाले या transport वाले आप अपने हिसाफ से डिलिंग कराईए क्योंकि बहुत सारी लोग बोल रहे थे सर बाद में कुछ और पैक करके भेज़ देते हैं ठग तो नहीं लेगा हमें तो ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप first time ले रहे हैं अपने सामने में बुक करवाईए कोई दिक्कत नहीं है आप बिना होलसेलर के मदद के भी बुक करवा सकते हैं और अभी तक मैं दुवारा बताना आपको GST वगरा का कुछ खास असर मुझे नहीं देखने को मिल रहा क्योंकि अभी दो मेने तक सरकार की तरफ से भी कोई चेक चाक नहीं हो रही है तो होलसेल वाले भी बिना GST के भी आपको समान दे रहे हैं हाँ अगर आपको GST चाहिए तो GST मिल रही है वो आपको बिल चाहिए तो वो भी मिल जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है और मार्केट नॉर्मल चल रहे है दोस्तों घबराने की बिलकुल बात नहीं है सब कुछ ओक्य है और GST दो मेने के बाद भी जैसे हट जाता है सरकार का जो भी है बैन वगरा या जो भी उन्होंने आपने टाइम पिरियड दिया है दोड़ है मैने का उसके बाद भी नॉर्मल रहेगा ऐसा कुछ भी नहीं होना क्योंकि अगर आपको थोड़ा महगे में मिलेंगे तो आप महगे में बेचेंगे तो उसके लिए जादा परेशान होने की कोई ज़रुत नहीं है और बहुत सारे लोगों को फाइदा हो रहा है काफी लोगों ने बिजनस स्टार्ट किया है और आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे यहां पे आपको लहेंगे मिल रहे हैं अभी साधी का टाइम है और अगर आप प्लान कर रहे हैं सौपिंग करने का तो यह बेस्ट प्लेस है क्योंकि इन सब चीज हो सकता है आप राइट हो क्योंकि मैंने सूरत अभी एक्स्प्लोर नहीं किया है और नेक्स्ट कुछ महीने में प्लान कर रहा हूं मैं कि देली से बाहर जाके मैं अलग अलग जगह की विडियो आप तक पहुचाऊंगा तो ये मैं तभी बता पाऊंगा जब मैं दोनों जगह का compare करूंगा तो अभी हो सकता है सूरत से सस्ता हो बट अभी मैं फिलहाल आपको देली का ही दिखा पा। जब मैं सूरत याऊंगा तो वहां से वी compare कर के बताऊंगा आपको और मैंने भी सुना है कि बहुत सचती साडिय के सूरत में कपड़े कि जेगा आपने साइद खरीदा भी होगा ऐसा नहीं है कि साधी भीया नहीं होते हैं हर घर में होते हैं और इतना तो अंदाजा होगा जो यही आप कपड़े अगर आप मार्केट से लेते हैं सोरूम वगर ऐसे बस डिस्प्ले की होती है इस पर जो लाइटिंग पढ़ती है और आपको जो बिठा के वो चाय पानी कराते हैं और आप एसी में थोड़ी दिर बैठते हैं उसके सौप में जाके उन सारे खर्चे एड़ करके यह काफी पैसे लेते हैं दुकंदार और साइद आपको आज एहसास हो रहा होगा कि साइद मैंने कुछ खरीदे होंगे तो ब सम पैसे में माल खरीटके आप होलसेल से माल ओफाइए और रिटेल में बेचिये और अपनी जिंदगी को सबार जिये आप अच्छे पैसे कमाईए और अपने घर परिवार को आप अच्छे से चलाईए हमारी यही कोसिस है और मैंने यही सोचा था स्टार्ट करने के पहले कि कुछ ऐसा करूं ताकि लोगों को फाइदा हो और डेफिनेटली आपको फाइदा हो रहा है यह मैसेज मुझे आते रहते हैं बहुत सारी दुआएं मिल रही है और बहुत अच्छा लगता है हमें जब मैं भी चाहता हूँ कि आप लोगों को एक से एक आडिया दूँ और बहुत सारी चीज़ें आप लोग भी बताते हैं उस पर मैं वर्क करता हूँ तो काफी अच्छा सब कुछ चल रहा है और आगे और भी अच्छी अच् चैनल पर तो जरूर देखिए और आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए हो सके तो सेर कीजिए आपको अगर अच्छा लगता है हमारा वीडियो तो जरूर इसे सेर कीजिए बहुत-बहुत धनिवाद दोस्तों जय हिंद जय भारत मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके बहुत-बहुत धनिवाद आपका